Hello and welcome you all मैं हूँ Dhananjay. जैसा कि हमें मालूम है कि Iran और Israel के बीच में टेंशन काफी बढ़े हुए हैं और इसी महीने के एक तारीख को Iran के द्वारा Israel के ऊपर लगभग 200 या उससे भी अधिक रॉकेट्स दागे जाते हैं, जिसके बाद अगर आपको याद होगा तो Israel की तरफ से बहुत सारे ऐसे हाई रैंकिंग ऑफिसर्स का यह दावा था या इनफैक्ट उनके द्वारा वार्निंग इशू की गई थी, जहाँ पे उनका कहना था कि Iran के द्वारा इस अटैक का जवाबी कार्रवाई किया जाएगा। इसी के रिगार्डिंग दो डॉक्यूमेंट्स लीक होते हैं जहाँ पे ये मालूम पड़ता है कि Israel ऑलमोस्ट एक फुल फ्लेज वॉर की तैयारी कर रहा था Iran के साथ और इस पूरे प्लानिंग में यूएसए के साथ चार और देश शामिल थे। सबसे पहले हम बहुत ही बेसिक सवाल के साथ शुरू करते हैं कि आखिर में ये जो डॉक्यूमेंट था वो लीक कहाँ पे हुआ था। तो ऑलमोस्ट आज का जो जमाना है वो बहुत हद तक सोशल मीडिया ड्रिवन है। तो ये जो दो डॉक्यूमेंट्स लीक होते हैं ये टेलीग्राम के एक चैनल है जिसका नाम है middle east स्पेक्टेटर, जिसके बारे में ये दावा किया जाता है कि ये बहुत हद तक प्रो ईरानियन या बहुत हद तक एंटी यूएस या एंटी Israel कंटेंट को शेयर करते हैं। और इस टेलीग्राम ग्रुप का ये दावा है कि जो डॉक्यूमेंट्स इनको मिले हैं ये डायरेक्टली प्रोवाइड किए गए हैं यूएस इंटेलिजेंस के द्वारा। तो अगर हम एक सिचुएशन यहाँ पे ये मान लेते हैं कि जो middle east स्पेक्टेटर कह रहा है वो सही कह रहा है, तो यूएस के इंटेलिजेंस ये इंफॉर्मेशन को शेयर क्यों करना चाहेंगे? तो यहाँ पे एक जो बहुत ही बेसिक या बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स मानते हैं वो ये मानते हैं कि अगर कोई भी देश अननेसेसरी तरीके से कहीं पे भी अगर वॉर वेज करता है या वॉर में जाता है तो बहुत सारे जो वहां के ऑफिसर्स होते हैं उनको अंदर से उस वॉर में जाने का मन नहीं करता है, क्योंकि उनको मालूम होता है कि ये बस एक प्रोपेगेंडा है। तो बहुत बार ऐसा भी होता है कि जो इंफॉर्मेशन लीक होता है वो हाई रैंकिंग ऑफिसर्स के द्वारा भी लीक किया जाता है। तो यहाँ पे जो दावा किया जा रहा है middle east स्पेक्टेटर के द्वारा कि यूएस के किसी इंटेलिजेंस के लोगों ने इनके साथ ये डॉक्यूमेंट को शेयर किया, तो इस बात को आप पूरी तरीके से डिनाई नहीं कर सकते हैं। एक बहुत ही बेसिक काम देश के द्वारा ये किया जाता है कि जहां पे भी उनको अटैक करना होता है उस जगह के बारे में सबसे पहले वो रेकी करते हैं और इंटेलिजेंस गैदरिंग करते हैं। तो एग्जैक्टली इस डॉक्यूमेंट में जो इंफॉर्मेशन रिलीज की गई है या जो इस डॉक्यूमेंट में इंफॉर्मेशन है वो एक प्रॉपर जो एक सिस्टमैटिक तरीका होता है कहीं पे भी अटैक करने का, वो बहुत ही सिस्टमैटिक तरीका से इस डॉक्यूमेंट में इंफॉर्मेशन है। मतलब क्या हुआ इसका, तो यूएस के ही डिफेंस का एक इंटेलिजेंस एजेंसी है जिसका नाम है नेशनल Geospatial. तो इनका जो काम है वो ये है कि सैटेलाइट और जो सर्विलांस ड्रोन होते हैं उससे मॉनिटरिंग की जाती है एरिया का, और उसके बाद उस एरिया के बारे में एनालाइज किया जाता है और देखा जाता है कि उस एरिया वो कितना सेफ है या कितना सेफ नहीं है। अगर किसी भी तरीके से उस एरिया पे अटैक किया जाएगा तो उसके अपने क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, जो कि एक बहुत ही बेसिक या रूटीनली काम होता है। और ये जो चीज है ये ऑलमोस्ट हर जगह होता है। तो अगर आप इसको बहुत ही कम शब्दों में समझना चाहें तो जिस तरीके से इंफॉर्मेशन को रिलीज किया गया है टेलीग्राम के इस चैनल पे, उस इंफॉर्मेशन को पढ़ने के बाद जितने भी जो एनालिस्ट या वॉर एक्सपर्ट हैं वो इस इंफॉर्मेशन को डिनाई नहीं कर रहे हैं। और उसके बाद जिस तरीके से इतना सेंसिटिव इंफॉर्मेशन बाहर होता है, ये बहुत ही हद तक यूएस को एक्सपोज करता है। Iran डायरेक्टली अटैक करता है Israel के ऊपर एक अक्टूबर को और जो डॉक्यूमेंट्स रिलीज हुए हैं, इसका जो डेट है वो 15 और 16 अक्टूबर को है, यानी कि ये विद इन अ वीक का डॉक्यूमेंट है। और जैसा कि यूएस के बारे में हम सभी को पता है कि इनसे बड़ा हिपोक्रेट देश कोई हो ही नहीं सकता, या इनफैक्ट 1950 के बाद ऑलमोस्ट सबसे अधिक जो वॉर क्राइम किया गया है वो यूएस के द्वारा ही किया गया है। और ऐसा नहीं है कि आज जिस तरीके से Israel के द्वारा बॉम्बिंग किया जा रहा है, इसमें इनोसेंट लोग नहीं मारे जा रहे हैं। चाहे आप गजा की बात कर ले, चाहे आप लेबनान की बात कर लें, या इनफैक्ट इसको अगर आप और भी कम शब्दों में समझना चाहें तो middle east में जो क्राइसिस है इसके पीछे दो तीन देशों का तो डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है। एक है यूके, दूसरा है यूएस और बहुत हद तक फ्रांस भी रिस्पॉन्सिबल है। तो जैसा कि मैंने बताया था कि यूएस के अलावा भी और चार देशों को Israel के प्लान के बारे में मालूम था, तो वो सारे देश है यूके, Canada, New Zealand और Australia. ये पांचों देश मिलके एक इंटेलिजेंस ग्रुप को बनाते हैं जिसका नाम है Five Eyes. इनका जो बेसिक काम है वो है इंटेलिजेंस गैदरिंग, यानी कि अगर किसी भी देश के हाथ में कोई भी ऐसा इंफॉर्मेशन लगता है जिससे कि इनको लगता है कि खास करके इनके ऊपर किसी भी तरीके से अटैक होगा या इनको नुकसान पहुंचेगा, तो ये सारे देश मिलके आपस में इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं। वहीं पे बहुत बार यूएस मीडिया में आके ये कहता है कि जिस तरीके से अटैक हो रहा इसको जल्द से जल्द रोका जाए, या ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो रहा, या जिस तरीके से Israel यूनाइटेड नेशन के चीफ एंटोनियो गुटेरेस को Israel में आने से ही मना कर देते हैं या उनको बैन कर देते हैं, ये सारे जो स्टेप्स होते हैं ये बहुत ही एक्सट्रीम स्टेप्स होते हैं। और इन सब स्टेप्स के पीछे अगर यूएस का बैकिंग नहीं होगा तो Israel बढ़ चढ़कर इतना एक्सट्रीम स्टेप्स नहीं उठा सकता है। चाहे Israel के द्वारा गजा में बॉम्बिंग करने की बात हो या लेबनान के सदर्न हिस्से में ग्राउंड इन्वेजन करने की बात हो, इन सभी चीजों के बारे में इस डॉक्यूमेंट में बात हुए हैं, जहां पे एज पर डॉक्यूमेंट यूएस ये कह रहा है Israel को कि आप जो गजा में है वहां पे बॉम्बिंग करना बंद करें, या जिस तरीके से आप लेबनान के सदर्न हिस्से में ग्राउंड इन्वेजन कर रहे हैं इसको आप रोकें। इससे जो सबसे बड़ा खतरा होता हुआ दिख रहा है वो ये है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जो वॉर है ये काफी और मैसिव तरीके से हो जाए, क्योंकि चाहे इराक हो गया, सीरिया हो गया, इन सब देशों में भी यूएस का, यूके का, इनके बहुत सारे एसेट्स या इनके बहुत सारे जो ऑयल कंपनीज हैं वो काम करते हैं। तो अगर किसी भी तरीके से ये वॉर बड़ा होता है तो इनके जो एसेट्स वगैरह हैं उस पर अटैक होगा। और जो एज पर मीडिया रिपोर्ट है उसके हिसाब से Israel का ये कहना है कि जिस तरीके से Iran ने Israel के ऊपर अटैक किया, इस अटैक का प्रॉपर जवाब दिया जाएगा। तो अगर हम इस चीज को कनेक्ट करें तो हमें ये समझ में आता है कि तो बहुत सारे जो हाई रैंकिंग Israel के ऑफिसर्स हैं उनका एग्जैक्टली यही स्टेटमेंट है। और जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि यूएस इस डॉक्यूमेंट में जो इंफॉर्मेशन कंटेन करता है उसको किसी भी तरीके से डिनाई नहीं करता है, जो कि अपने आप में एक वैलिडेशन का काम करता है। और जो यूएस के लिए सबसे बड़ा कंसर्न है वो ये है कि जिस तरीके से ये डॉक्यूमेंट लीक हुआ है, वो अपने आप में काफ़ी बड़ा एक सिक्योरिटी ब्रीच हो जाता है, जहाँ पे यूएस के पास अब तक ये कोई जानकारी नहीं है कि उनके ही किसी हाई रैंकिंग ऑफिसर्स ने इस डॉक्यूमेंट को लीक किया है या किसी भी तरीके से इनके जो सर्वर है उसको हैक करके ये डॉक्यूमेंट को रिलीज़ करवाया गया है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स किस तरीके से लीक हुए हैं, किसने कराया है, ये एक अलग बात है, लेकिन जिस तरीके से इस डॉक्यूमेंट में इंफॉर्मेशन है, ये अपने आप में काफ़ी सेंसिटिव है और ये दोबारा से हमें बताता है कि यूएस और वॉर कितना क्लोज है। यूएस की बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो वेपन्स बनाते हैं, वो भर भर के यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं और वो भर भर के Israel को भी सपोर्ट कर रहे हैं। यानी कि उनको एक परफेक्ट टाइम मिला है जहाँ पे वो अपने बिज़नेस को और भी मल्टीप्लाई कर सकें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएँ। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.